सो ही गाइस, यहाँ पर मैंने एक ब्रेड का स्लाइस निकाल लिया है। तकरीबन एक ब्रेड के स्लाइस जितना ही मैंने ये लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दिया है, साथ में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है। और बटर जो होता है ना वो नमकीन ही होता है, तो इसे में हमें नमक नहीं डालना है। अब यहाँ पर दो garlic लिए हैं और इसको इस तरह से हम ग्रेट कर लेंगे ग्रेटर से। आप चाहे तो garlic पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने garlic मिला दिया है। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे garlic, जिससे बटर में अच्छे से मिल जाए। देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। एकदम से स्मूथ सा हमारा जो बटर का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से तकरीबन दो मिनट तक हम जब इसे फेंटेंगे ये ऐसा दिखेगा। अब एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और उसको इस तरह से अच्छे से बेलन की हेल्प से फ्लैट कर लेंगे। इसी तरह से आपको सभी ब्रेड्स पहले ही फ्लैट करके रख लेने हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फ्लैट हो गया ये। अब एक बाउल लेंगे और इस बाउल से इस तरह से कट कर सकते हैं। आपके पास बाउल नहीं है तो आप सीज़र से भी इसे कट कर सकते हैं। ये देखिए सर्कल सा हमारे पास बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए आप देख रहे हैं ना, इसी तरह से आपको सर्कल बना लेना है। अब हम बेलन की हेल्प से इसे एक बार और फ्लैट कर लेंगे। आप देख रहे हैं ना, इसका जो लुक है थोड़ा चेंज हो गया है। ये ब्रेड जैसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, थोड़ा सा ये आपको चपाती जैसा दिख रहा होगा। इतना ही आपको ये फ्लैट करना है। अब यह नाइफ़ या फोर्क की हेल्प से आप इसके ऊपर अच्छे से जो आपने बटर बना के रखा था garlic वाला, वो अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। कोने कोनों तक हम इसे स्प्रेड कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से हम बहुत अच्छे से इसे स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो फिंगर की हेल्प भी ले सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को फिंगर से भी बनाने में बहुत सही लगता है। अब यहाँ पर हाफ चीज़ स्लाइस लिया है मैंने, इस तरह से इसे सेंटर में रखेंगे और देखिए इसके कोने थोड़े से मोड़ देंगे। इस तरह से हम इसको मोड़ देंगे, because हमने जो ब्रेड लिया है उसका साइज़ छोटा है, तो अगर हम इनके कोनों को नहीं मोड़ेंगे तो जब हम इन्हें कुक करेंगे तो ये जो चीज़ है ये बाहर निकल जाएगा। अब इसे अच्छे से हाथों से इस तरह से दबा देंगे। दबा के इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे, कोनों से इसे अच्छे से फिक्स कर देंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से चिपक गया है। अब हम क्या लेंगे, एक नाइफ़ लेंगे और उसे इस तरह से तिरछे कट लगा देंगे। सभी ब्रेड पर हमें इसी तरह से तिरछे कट लगा लेने हैं। अगर आपको लगता है कि जो ब्रेड है वो ज़्यादा ही इसके किनारे वेस्ट हो रहे हैं तो आप इसको किनारे के साथ भी देखिए स्क्वायर शेप में बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर स्क्वायर शेप में भी कुछ बनाए हैं। इससे एक ट्रायंगल सी शेप आपकी बनकर तैयार होती है और इनका भी खाने में सेम ही स्वाद होता है। तो ये भी इसी तरह से आपको बना लेने हैं और चाहें तो आप इस तरह से स्क्वायर बनाने के बाद उसके बाद इसे सर्कल में कट कर सकते हैं, है ना। तो ये बहुत ही अच्छे से इसी तरह से आपको बना लेना है। इस पे भी आपको चीज़ इसी तरह से लगाना है और इसे फोल्ड कर देना है। तो ध्यान रखिएगा दोनों प्रोसेस में आपको क्या करना है, जो चीज़ है वो किनारों तक ना जाए, वो चीज़ जो है वो ब्रेड के अंदर की साइड ही दिखना चाहिए। अब इसने, इसे हमने अच्छे से फोल्ड कर दिया है। आप चाहें तो इसी तरह से बना सकते हैं या इसके किनारों को कट कर सकते हैं। अभी देखिए फिर से लगा दिया है हमने निशान इस तरह से। सारे ब्रेड हमें इसी तरह से बना लेने हैं। शेप आप सर्कल बनाएं या फिर ट्रायंगल बनाएं, ये आपके ऊपर है। अब मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल और ये ऑयल लेने के बाद इसे अच्छे से हम पैन पे फैला लेंगे। तकरीबन दो चम्मच ये ऑयल है और इसको अच्छे से हम पैन में फैला लेंगे। और जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम डाल देंगे इस पर अपने जो ब्रेड हमने रखे थे ना, ये वाले ब्रेड इस तरह से रख देंगे और इनको मीडियम आंच पर तकरीबन एक मिनट के लिए ढक कर पकाएंगे। एक मिनट से ज़्यादा नहीं करेंगे। आप इसे सिम आंच पर पकाएं तो ये और ज़्यादा क्रंची बनता, बनते हैं। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इन्हें मीडियम आंच पर ही पका लें। अब इन्हें पलट के देखेंगे, देखिए कितने अच्छे से जो हमारे ब्रेड है वो सिक गए हैं। इसी तरह से आपको सारे ब्रेड को पलट देना है और फिर से इसे दूसरी साइड से भी सिकने देना है तकरीबन दो मिनट के लिए। ध्यान रखिएगा, अगर आप इसे सिम पर पका रहे हैं तो दो मिनट और आप इसे मीडियम आंच पर पका रहे हैं तो तकरीबन आपको एक मिनट में ही इसे देख लेना, वरना ये जल जाते हैं। तो देखिए कितना अच्छा हमारे ब्रेड्स का कलर आ गया है। बहुत अच्छे वाले क्रंची वाले हमारे ये ब्रेड बनकर तैयार हो गए हैं। चीज़ ब्रेड बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। आप चाहे तो इसे टिफ़िन में भी डाल के दे सकते हैं, चाहे आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम बच्चों की फेवरेट डिशेस यहाँ पर बना के लाते रहते हैं, क्योंकि मेरे भी घर में तीन बच्चे हैं और जो मुझे लगता है ना कि मेरे बच्चों ने खा लिया तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं वो सभी बच्चे भी खा सकते हैं। सो ये जो लंच बॉक्स रेसिपी है ये हेल्दी रेसिपी है और बच्चों को अच्छी लगती है और बच्चे जब खा लेते हैं ना तो कहीं ना कहीं माँ का भी पेट भर जाता है। सो वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सो मैं संगीता आप सभी के लिए लाती रहूँगी इसी तरह की वीडियोस। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आने वाले अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हेल्दी खाइएगा, हेल्दी रहिएगा। सो बाय बाय फ्रेंड्स।